गुड बॉर्निंग इस वक्त की सबसे बड़ी न्यूस यह है कि सदी के सबसे बड़े महानायक यानि की मिस्टर अमिताब बच्चन को देर रात मुंबई के नानावती होस्पिटल में शिफ्ट किया गया है वहाँ पर वो कोरोना पोजिटिव पाए गए हैं और उन्होंने य उनके अंडर स्टाफ जो काम करता है उन सबका टेस्ट किया गया है और उनकी रिपोर्ट अभी आनी बाकी है और उन्होंने ये भी दर्खवास्त की है कि जो बीते दस दिन में जो लोग उनके कॉंटेक्ट में आए होंगे वो भी अपना कोरोना टेस्ट कर वाले अमिताब पचन सदी के सबसे बड़े महानायक है और उनकी फैन फोलॉइंग सबसे जादा है इसलिए सब लोग उनके लिए दुआ कर रहे हैं उनके लिए हवन कर रहे हैं कि वो जल्दी से ठीक हो जाए और वो कोरोना को हरा दे मंत्री हों मुख्य मंत्री हों चाहें अभिनेता हों न पास-पास हैं और इस उमर में करोना का जो खत्र है वो और भी ज्यादा बढ़ जाते हैं और सुन अभी न्यूज में ये भी आ रहा है कि जो अभिशेक बच्चन है वो भी करोना पोजिटिव पाए गये हैं बाकि ज्यादा चिंता की बात नहीं है क्योंकि उनकी दोनों की ह क्षालत है वह स्थिर है और नाना वती अस्पीटल में भरती है रहा है और उनका औक्षिजन लेवल क्षिजों भी 95 प्लस है तो इस इसको स्थिर माना जाता है अभी मतलब उनकी जो एक तबियत है वह स्टेबल है बाकि जो उनकी family members है जया बच्चन और अश्वर्या बच्चन एंड उनकी जो पोती है आराध्या बच्चन उनके भी rapid antison test हुए हैं और उसकी report negative आई है बलकि जो उनका एक test की report अभी आने बाकी है वो दोपहर 12 बजे के बाद आएगी भारत में कोरोना से संकर्मित लोगों की संख्या 8 लाग से उपर पहुंच चुकी है बलकि इन में से 5,15,346 लोग जो हैं वो ठीक भी हो चुके हैं